असलाम अलेकूम कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं सब खीक हूं खरीयस होंगे आप सबी दोसले में वेतम खीक हूं और आज मैं बनाओंगी आम पन्ना क्योंकि आम योगा मोसम है और अभी पूरी तरीके से आम आये नहीं है आम भी आ रही है तो चलो आम आने से पहले हम अम्मीन हिजितन सबस्टा में बूंची करते पांत। यो अगर करें तो आच कि शुरुआइब करेंगे आम पन्ना बनाने चाने हैं में अ उस्लेण और तेड़ा सबस्टास में दिखाते हूं आठीकना क्यां हो यहांउकनी शांगर आपके जो आटाचे तर्के से गोश्ट करेंगें जो कि आपी आम जी कंदल जिर जाती है तो पूर जाते हैं जो जाती है आई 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 जाती है सबसे पहले लूँगी केरी, यह दम मेरी धारवाजी छुरी, अब इसका उतानना है छिलका स्कुषी के अब का टुरी, वह दो पहले हुई। स्कुषर अबाल, वह घुछी दोती है शोची ळ्या राघज़ हम बगदे शिलका जारे कि आपको पतला पतला में काट इड़ांगे इसका अंदर लग रहा है गुटली यह जोती ना कच्छी वो निकलती गुटली वो नहीं है पक्की वाली जाली वाली गुटली है आम दलता है आम काचाः दलता है बाल या है यह जबाए अव्लिया जैसे फूर्ट पीचिवी का मैं सचता है आम करना आप हाड हो और विजो है फोर स्वान सब्सक्ट पर यह होज़ दो जाए हो जाए हृग है बोद हाड है यह बापा यासी जो आम का चार दालते होंगे इतनी म्हाथ पड़ती होगी निपे कर दो है अगया प्राइप का अगया है अगया इसके पाइड शाओ आज कर दो आज कर दो होगी निपे अगया तो आज चाहिए अगया अदा ग्लास पाइड आज को पगाना और अगया इसको पकाना है फूब अच्छे से ताके आम भी गल जाए तो इसको फड़ी में क्या गरूंगी थोड़ा सा जीरा रख दूंगी थोड़ी सी काली मर्चे क्योंकि यह धकन गरम होगा तो मुझे हल्का सा रोस्ट करना होता तो इसमें हो जाएगा कि यह जीरा और यह काली मर्च इसको पेले में मुख्य जाल में दाल दूंगी तो यह देखें इधर आम भी भी खूब अच्छी से इकल गई है अग्जेस कर दूंगी में बंद और उसको ठंडा होने दूंगी के और यह को पेले से चेनी और यह चेनी इसकंद्र में दाल दूंगों कि एम छेनी को में पीशूं गी इसकंदर चीनी है हलकी सी रहने ते पोल बात में खुआ है और यह सबाम भी एकसाथ घगाल के अब इसे भी घ्राइंड कर लेंगे तो यह देहें बिल्कुल परफेक्ट इसे मेरे पीछा है बहुत ही बढ़ी है अब इसकंदर बढ़ा है कोई बात नहीं है अब यह सकंदर बढ़ा है कच्छी के लिए को बहुत ही बढ़ी आ रही है मार्शालला से बढ़ा लूंगे एक किलास पार एक दो यह तीन और यह लेगे बरफ और बरफ भी केरी की तरह हाड़ और यह बहुत जादा तूटी नहीं रहे परफ फाइनली तोड़ी में बहुत ही मुश्किल से पूटी बरफ भी हाड़ हो रही थी केरी की तरह है केरी भी बहुत सब्सक्राइब काटने मेरा हाथ क्यों अश्कंद में दालेंगे नमक यह काला नमक काला नमक लिए यह आता चमच और इसको भी में दालेंगे और इसे खूब अच्छे ऐसा दिये इसको मिलाना तो इसमें अगर आप चाय को कलर भी दाल सकते हैं ग्रीन कलर काता है लेकिन में इतम जिसका नेचुरल कलर है वेसे ही अगर आपके पास में रही हो तो आप रही से भी कर सकते हो होती पड़ी है परफेक्ट कि अभी करेंगे आपके लुब में याप आपके अ मिलाने घापके इसकि अच्चिक कर दो डिपसे हो फि творाभ सारे वदckoJe subst To гa участब कि दुब में अओम कहा हुआ है झाल झाल कर दो गरो कर दो अगर है लुछाल जानिक में बाजने के रागो कि आ गर प्राव टे कि रहना धो खाद का व मियंग जड़ा रहां कि ठाल शयुट हुज कि अग्लाद कि अगड़ बार बार रार रहां कि रहता हुट कि वागई आप बजार की कोई भी कोल्डिंग भूल जाएंगे अगर आपने यह बनाया हो फिया इतना टेस्टी बना है और इतना हेल्दी है कि हम घर में खुब अच्छी हेल्दी तरीके से बना सकते हैं और यह के गर्मियों में बहुत जादा बस समझो फायदा मन्दें कि जाए आप और अगर्म ड्रक्रेश करते हैं तौफी के दूफी कि में प्रेश कर दर दाल लाना बहुत ही मज़ेका लग रहा है जो इसमें मज़ेका लग रहा है और यह आम पन्ना कैसे लगा ज़रू बता ना मुझे और आप भी बनाए अपनी फेमिली को प्लाइं और मैं पिलाए नहीं हूं और क्योंकि गर्मों में बहुत ज़्यादा जरूरी है यह चीज तो आज कम लोग महीं पर एंड करते हूं अलहादी